A news update sponsored by RS Academy, second floor, Rama Govind Palace, Sirmaur Chauraha, Rewa.
नमस्कार, स्वागत है आपका Vindhya टाइम्स में। मैं आपके साथ उर्वशी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 27 जून को Madhya Pradesh की राजधानी भोपाल आ रहे हैं। भोपाल दौरे को लेकर प्रधानमंत्री ने ट्वीट कर कहा कि मेरा बूथ सबसे मजबूत कार्यक्रम लाखों कार्यकर्ताओं से संवाद का साक्षी बनेगा। इसके साथ ही उन्होंने एक वीडियो भी शेयर किया है जिसमें उन्होंने स्वयं को दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र का सबसे लोकप्रिय नेता बताया है। साथ ही भाजपा को विश्व की सबसे बड़ी पार्टी बताया गया है। PM मोदी ने ट्वीट किया, 27 जून को भोपाल में आयोजित मेरा बूथ सबसे मजबूत कार्यक्रम हमारी सकारात्मक राजनीति को एक नया संकल्प और एक नई शक्ति प्रदान करने वाला है। यह दिन दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के लिए समर्पित भाजपा के लाखों ऊर्जावान कार्यकर्ताओं से संवाद का साक्षी बनेगा। मिली जानकारी के मुताबिक PM मोदी भोपाल में करीब तीन घंटे रहेंगे। यहाँ वे रानी कमलापति रेलवे स्टेशन से जबलपुर और रानी कमलापति से इंदौर के लिए दो वंदे भारत ट्रेनों को हरी झंडी दिखाएंगे। इससे पहले भोपाल दौरे में उन्होंने रानी कमलापति से हजरत निजामुद्दीन वंदे भारत एक्सप्रेस को फ्लैग ऑफ किया था। बताया जा रहा है कि इस बार भी PM मोदी कोई रोड शो नहीं करेंगे। ट्रेनों को हरी झंडी दिखाने के बाद वह बूथ के कार्यकर्ताओं के सम्मेलन में शामिल होंगे। वे मोतीलाल नेहरू स्टेडियम से देश के 10 लाख बूथों पर डिजिटल रैली को संबोधित करेंगे। इनमें Madhya Pradesh के चौंसठ हजार सौ बूथ भी शामिल होंगे। शहडोल में प्रधानमंत्री मोदी वीरांगना रानी दुर्गावती बलिदान दिवस कार्यक्रम और रानी दुर्गावती गौरव यात्रा के समापन कार्यक्रम में शामिल होंगे। आदिवासियों के साथ उनके साथ भोजन भी करेंगे। इसके पहले वो राजधानी भोपाल पहुंचेंगे, जहां वो दो वंदे भारत ट्रेन भोपाल इंदौर, भोपाल जबलपुर का शुभारंभ भी करेंगे। भोपाल में वे बूथ स्तर के 10 लाख कार्यकर्ताओं को डिजिटल ही संबोधित करेंगे।
A news update sponsored by RS Academy, second floor, Rama Govind Palace, Sirmaur Chauraha, Rewa.